गाइस तो कल मैं फाइनली tu jhoothi mein makkaar देख के आ गया हूँ। और सच बताऊँ, मेरे लिए तो ये मूवी एक हिट एंड मिस थी। मतलब कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जहाँ मुझे जेन्युइनली ये मूवी अच्छी लगी और कुछ ऐसे थे जो लगा कि यार ठीक है, मतलब दिखा रहे हैं तो देख लेते हैं, ऐसा था। क्योंकि ये मूवी के लिए पर्सनली मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि इस मूवी में Shraddha Kapoor है, Ranbir Kapoor है और Luv Ranjan है। और पर्सनली मुझे ये तीनों ही काफ़ी पसंद है। Luv Ranjan की इससे पहले जितनी भी मूवीज़ आई हैं, मतलब इंक्लूडिंग दे दे प्यार दे, आ, हाँ दे दे प्यार दे, I think Ajay Devgan की मूवी जो थी उसको Luv Ranjan ने प्रोड्यूस करा था, मतलब बट इनडायरेक्टली अगर आप उस मूवी को देखोगे तो आपको कम्प्लीटली समझ आएगा कि ये Luv Ranjan की ही मूवी है। तो मुझे Luv Ranjan की मूवीज़ पसंद आती हैं, जिस तरह से वो you know अपनी मूवीज़ को बनाते हैं वो मुझे देखने में काफ़ी मज़ा आता है। तो मैं Luv Ranjan का फ़ैन था, तो मुझे तो ये मूवी देखनी थी। Ranbir Kapoor अगेन, जैसा मैं अपनी पुरानी वीडियोस में भी बोल चुका हूँ कि मुझे Ranbir Kapoor को स्क्रीन पे देखने में काफ़ी मज़ा आता है, तो मैं Ranbir Kapoor के लिए भी ये मूवी देखने गया था। Shraddha Kapoor भी मुझे पसंद है, तो मैं तीनों ही ऐसे you know लोग थे इस मूवी में जिनको मेरे को देखना था। साथ ही साथ इस मूवी में अनुभव सिंह बस्सी भी हैं, स्टैंड अप हम सबने उनके देख रखे हैं और पर्सनली मुझे उनके स्टैंड अप काफ़ी पसंद आ-, आए हैं, तो वो भी थे। तो ये मतलब एक बहुत अच्छा कॉम्बो था, अगर मैं एक फ़ैन बॉय की तरह बात करूँ कि इसमें सभी मेरे चाहने वाले हैं, you know जिनको मैं चाहता हूँ वो हैं, और ऐसी मूवी है जिसको शायद मैं किसी ना किसी के लिए पसंद आ ही जाएगी। बट पर्सनली अगर मैं इस मूवी को एक पूरा देखने के बाद कहूँ तो ये मूवी एक हिट एंड मिस है। मतलब लास्ट वाला जो एयरपोर्ट वाला जो सीक्वेंस था उसमें मुझे थोड़ी बहुत हंसी आई, बाकी पूरी मूवी में मुझे हंसी कहीं भी नहीं आई है। कुछ इमोशनल जो you know high points थे वहाँ मेरे को ठीक ठाक, मतलब ऐसा था कि इमोशनल नहीं हुआ, मेरे को ऐसा था कि ठीक है ओके ये हो रहा है अच्छा है, बट ऐसा कुछ था नहीं जो मैं फील कर पा रहा हूँ। जो रोमांस वाला पार्ट था, जो ड्रामा वाला पार्ट था, वो भी मुझे बस हिट एंड मिस लगा। मतलब कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जो अच्छे थे, बट बाकी जगह मुझे ऐसा कुछ लगा नहीं। डायलॉग्स इस मूवी के सबसे बड़ा मुझे लगता है नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि डायलॉग्स हमें वो इंगेज नहीं कर पाए। इससे पहले कि अगर आप Luv Ranjan की मूवीज़ देखोगे तो डायलॉग्स काफ़ी इंगेजिंग रहते थे, मतलब आपको एंजॉय करते थे आप डायलॉग्स को, बट इस मूवी के डायलॉग्स मुझे इंगेजिंग नहीं लगे। एक्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो पर्सनली मुझे सभी थी, मतलब सभी एक्टर्स का काम ठीक ठाक लगा। आ, बोनी कपूर की अगर हम पार्ट को हटा दें तो, क्योंकि बोनी कपूर तो एक बिल्कुल फ्लैट फेस के साथ अपने डायलॉग्स डिलीवर कर रहे थे, तो बोनी कपूर का अगर मैं पार्ट हटा दूँ तो बाकी सबका काम ठीक ठाक है, इंक्लूडिंग अभिनव सिंह बस्सी का। उनका काम भी मुझे थोड़ा बिलो एवरेज लगा। मतलब अगर कोई अच्छा एक्टर होता या फिर कोई ऐसा प्रोफेशनल एक्टर होता ना तो वो काफ़ी अच्छे से बेटर प्ले करता, बट उनने भी अपने काम को ठीक ठाक ही करा है। Ranbir Kapoor अगेन काफ़ी अच्छे लगे हैं, Shraddha Kapoor काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, और सच में मुझे Ranbir Kapoor से ज़्यादा काम Shraddha Kapoor का अच्छा लगा इस मूवी में। बाकी सभी एक्टर्स की जहाँ तक बात है वो भी ठीक ठाक थे।
डायरेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से ये मूवी वीक है। डायरेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप इस मूवी का एंड भी देखोगे ना तो वो इम्पैक्ट नहीं डाल पाया। साथ ही साथ जैसा मैंने पहले भी कहा, ड्रामा वाला पोर्शन भी हम पे वो इम्पैक्ट नहीं डालता, इमोशंस हमें हिट नहीं करते हैं, तो डायरेक्शन इस मूवी का वीक है। लेकिन सिनेमाटोग्राफी मुझे काफ़ी पसंद आई है, मतलब जिस तरह से लोकेशन को शूट किया गया है, कैमरा वर्क जिस तरह का है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। स्पेशली अगर आप Ranbir Kapoor वाला वो सीक्वेंस देखोगे जहाँ Ranbir Kapoor you know Shraddha Kapoor को मना करने के बाद एंड वाले सीक्वेंस की बात करूँ मैं, मना करने के बाद वॉक करके जाते हैं, उसमें जो कैमरा वर्क है वो काफ़ी पसंद आया है। तो कुछ पॉइंट्स पे कैमरा वर्क काफ़ी अच्छा था, तो वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मूवी काफ़ी कलरफुल है, देखने में मज़ा आता है, मतलब ऐसा लगता है कि यार हाँ आप एक अच्छी मूवी तो देख रहे हो। तो वो सारी चीज़ें हैं, तो मतलब कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ चीज़ें बिलो एवरेज हैं। गाने की बात करूँ, मूवी में मैंने गाने इंजॉय करे, मतलब पर्सनली मैंने मूवी में ऑलमोस्ट सारे गाने एंजॉय करे। मैं ये नहीं बोलूँगा सारे गाने अच्छे थे, बट ऑलमोस्ट मैंने सारे गाने एंजॉय करे। Shraddha Kapoor की एंट्री वाला जो सीक्वेंस था, मतलब वो जो गाना है उसकी जो कोरियोग्राफी थी वो मुझे काफ़ी पसंद आई। वो मैं पर्सनली मेंशन करना चाहूँगा क्योंकि वो कोरियोग्राफी मुझे काफ़ी पसंद आई है, क्योंकि जिस तरह से Shraddha Kapoor को शूट किया गया है ना उस गाने में, वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ये कुछ अच्छी चीज़ें हैं, कुछ ख़राब चीज़ें हैं मूवी में। ओवरऑल मूवी ठीक है, मतलब मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं ये भी नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा अच्छी है। अ, अगर आप मेरी तरह एक you know normal इंसान हो तो वन टाइम वॉच मूवी है। आप अगर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हो या फिर आप कह सकते हो कि you know एक इंजॉय करने के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको देखनी है तो आप एक बार देख सकते हो। पूरी फैमिली के साथ आप देखना है या नहीं वो डिपेंड करता है कि आपकी फैमिली में आप कितने कंफर्टेबल हो, मतलब किसी सीन्स वगैरह से। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब आपको देखनी है या नहीं ये तो अल्टीमेटली आप ही का कॉल है। बट पर्सनली मुझे ये मूवी बस हिट एंड मिस लगी। उम्मीद करते हैं कि Luv Ranjan की अगली मूवीज़ इससे बेटर हैं, Ranbir Kapoor की इस, इस मूवी से बेटर आएँ, क्योंकि यार मैं तो चाहता हूँ कि अच्छे मूवीज़ बने, अच्छे हम देखें। बाकी ये मूवी मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थे और उतनी नहीं हुई, तो वो बुरा लग रहा है। बाकी अगर आप लोगों ने ये मूवी देख ली तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।